ये गाजा को हम कहते हैं, कि आप कानून का दर्जा दे जिके इसे वैद कर दो, पूरी-पूरी महफिल लगा के गाजा पीते हैं, बड़े-बड़े धार्मिक आयोजनों में लोग गाजा पीते हैं, उसे भगवान का परसाद और बूटी कह परके पीते हैं, कानून में और पीने के लिए छूट भगा भगा हम कह रहे हैं कि अगर भगवान शंकर की वो बूटी और परसाद है भां को क्या समाज में गाजिपूर सांसत अबजाल अंसारी का माहकुंब को लेकर एक बयान सामने आया है जिस मौत कहते हैं गाजा को भी सरकार को वैद कर देना चाहिए क्योंकि बहुत से लोग गाजा पीते है धार्मिक आयोजनों में लोग गाजा पीते हैं उससे भगवान का प्रसाद कह कर पीत देखी वारल वीडियो में और भी क्या कहते हैं अबजाल अंसारी गाजा को वैद करार देने की मांग कर नहीं है हम आपसे पूछ सकते हैं आप बताईए ये गाजा को हम कहते हैं कि आप कानून का दर्जा दे के इसे वैद कर दो लेकिन कानून का इतना बड़ा माखोल के उलाते हो लाखो करोणों की संख्या में गाजा पीने वाले लोग खुले आम गाजा पीते हैं पूरी पूरी महफिल लगा के गाजा पीते हैं बड़े बड़े धार्मिक आयोजनों में लोग गाजा पीते हैं उसे भगवान का परसाद और बूटी करके पीते हैं तो भगवान का परसाद और बूटी है तो अवैद क्यों है भाई यह दोहरी नीती क्यों अगर वो भगवा प्रसद्न है बगवान की बूटी है तो सफों में मानता दो कानून में अवैद और पीते के लिए छूट है भगाभग ॉपाना जाएं के आप धारां के लिए आगर भगवाल शंकर की वो बूटी और परसाद है भांग को क्या समाज में किस तरह से तोड़ मरोड करके प्रस्तुत किया जाता है भांग भांग साब एक दम इतव परसाद बाद अब भांग का लाइसेंस मिलेगा लेकिन गाजा को तो लाइसेंस भी नहीं है यह इसी अवा पञाखों करों अभी कुम लगने जा रहा कुम लगने जा रहा ना एक अदर मालगाड़ी भी अगर चली जाएगी गाजा की तो खत्म हो जाएगी और वह Одन कानून बनाये तो उसका सम्मान कीजिए उस रास्ते से और या तो उसको छूट परदान करिए हमारा हमारी मांग है कि सार बहुत सारे साधू संक्त महत्मा और बहुत सारे समाज के लोग गाजा बड़ा सोक से पीते हैं कहते हैं लुप साब इसको पीने से भूख भी लगती है स्वास्थ के लिए भी ठीक है तो इसको हमारी मांग लगा कि आप आपने उचला दीजिए कि मेरी ये मांग है कि इसको कानून का दर्जा दे दो भाईया